इसे कुमार गुपता जी यूटूब चैनल में आपका स्वागात है यह स्पीडी का बाइसमा पार्ट जो बहुत ही इन्पोर्टेंट है विभिन प्रत्योगता प्रेक्षाओं के लिए उप्योगी है किरपिया इसे एक बार जरूर देखे यह आपके समने पहला कोस्चन डिष्टीत है चार ओप्सन दिए गए दोस्तो इसका सही एंसर है ओप्सन नमर सी पस्चिम मंगाल कोलकत्ता की राजदानी है पस्चिम मंगाल में यह खन कोईलाखा खन है जो बहुत इप्रसिद्ध है विभिन परकार के इससे कोईलाखा खन निकाला जाता है जो बड़े- उजाचार को बक्ति अंदोलन का जरुंदाता माना जाता है नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं भारत का राष्टी गउन है यह तो सब लोग जनते हैं भारत का राष्टी गउन क्या है तो जन गनमन ऑप्सन नमर सी सही है भारत का राष्टी गउन जन गनमन और राष्टगीत बं की थी चार ओप्शन देगे दोस्तों इसका सही अंसर है ओप्शन नमर डी सिवा जी को राजा की उपादी औरंग जेव ने दी थी औरंग जेव एक मुगल सा सकता इसे जिंदा पीर के नाम से भी जाना जाता है नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं दोस्तों पांच नमर चुनाओ या चिका पर निरने लेने का अधिकार किसे प्राप्थ है चार ओप्शन देगे दोस्तों इसका सही अंसर है ओप्शन नमर एक उच्छ नियायालाई को चुनाओ आयोग पर निरने लेने का अधिकार प्राप्थ है नेक्स्ट कोस्चन पाते हैं दोस्तों नेक्स्ट कोस्च इलाध दक्षिता थी New question यह रहा अनन्द डेरी फोर्म किस राज में इस्तित है चार अप्शन दियेगे दोस्तों इसका सई अंसर है अनन्द डेरी फोर्म गुजरात राज में इस्तित है गुजरात राज की राजदानी गुजरात दो निगष्ट vacon की मुद्रा है चार ओप्शन दिए गए दोस्तो इसका सही अंसर है ओप्शन नमर एक दक्षिन अप्रिका की मुद्रा रेंड है नेक्स्ट कोश्चन देखे दोस्तो ये रापलोंक समने ग्याण पीट पुरुसकार जीतने वाली पर्थम मेला कौन थी तो चार ओप्शन दिए गए दोस्तो इसका सही अंसर है ओप्शन नमर सी आसा पुर्णावदेवी ने सरपर्थम ग्याण पीट पुरुसकार जीता था और यह एक question इसमें तोरा सा फेर हो गया कि हिंदी में ग्यानपीट पुरुषकार सरप्रतम किसी ने जीता था महोदवी वर्माउन है ठीक है next question पर आते है यह रा next question आप लोग समने 10 number question है ख्वाजा मुईनुद्दीन चिस्ती की दरगा कहों पर इस्थित है चार option दियेगे दोस्तों इसका सही अंसर है ख्वाजा मुईनुद्दीन चिस्ती की दरगा अजमीर शरीफ में इस्थित है अजमीर वास्तव में राजस्थों में next question पर आते है यह रा next question question है आलपस परवत कहों पर इस्थित है चार option दियेगे दोस्तों इसका सही अंसर है आलपस परवत वास्ता में यूरोप महदेश में इस्तित है नेक्स्ट कोस्चन आते हैं देखिए कोस्चन कर रहा है कि आलपस परवत किस प्रकार का परवत है चार ओप्सन दिये गए दोस्तों इसका सही अंसर है आलपस परवत एक प्रकार का वलित परवत है कुछ वलित परवतों के नौम बोल रहा हूं हिमालय, आलपस, यूराल, रोकीज, एंडीज ये सभी वलित परवत की उधारन है नेक्स्ट कोस्चन देखिए कोस्चन है किस संबिधावन संसोधन के द्वारा मत दाता की आयू सिमा को 21 वर्ष से घटा करा 18 वर्ष कर दिया गया था चार उप्षन दिया गये दोस्तों इसका सही अंसर है उप्षन नमर्डी, एक सठमा संबिधावन संसोधन इसके द्वारामत दाता की आयू 21 साल से 18 साल करती गई एकदम इजी कोस्चन फिर भी पढ़ देता हूँ भारत का राष्ट पसु कौन है अप्शन नमर बी बाग नेक्स्ट कोस्चन है कोस्चन है हिरोश्मा पर गिराये गए बम का नाम क्या था तो एक बार हिरोश्मा पे बम गिरा था एक बार नागा सकी पे एक बार 6 अगस्ट को बम गिराये गया था एक बार 9 अगस्ट को गिराये गया था हिरोश्मा पे 6 अगस्ट 1945 को बम गिराये गया था उस बम का नाम लिटिल बॉय था ठीक नेक्ट कोस्चन पाते हैं कोस्चन है भारती अस्थल सेना के उत्री कमांड का मुख्याला है कहाँ परिष्थित है भारती अस्थल सेना तो थल सेना हो गया पूछ रहा है इसका उत्री कमांड का मुख्याला है कहाँ है तो उत्री, उसे उत्री, उसे उदम्पूर एनसर हो गया Next Question 11 Question is Theosophical Society का अंतराष्टि मुख्याले कहाँ पर इस्थित है Question अग बार फिर से बोल रहा हो कि Theosophical Society का अंतराष्टि मुख्याले कहाँ पर है तो एनसर हो गया Adyar, Option number C हाउला question समझके छोड़िये मत दिखे एक्जम में अक्सर हुला ही गलत हो जाता है बड़े बड़ी कोस्चन तो छोड़ के यह आ जाते हो कोस्चन अठार नमर अंग्रेजों का पर्थम संगर्स किस मुगल सासक के साथ हुआ था तो इसका सही अंशर है उप्शन नमर डी अवरंग्जीव के साथ अंग्रेजों का पाला संगर्स हुआ था नेक्स्ट कोश्चन है विलायत खं का संबंध किस वाधी अंत्र से है चार ओप्शन दिएगे दोस्तो इसका सही अंसर है विलायत खं एक प्रकार के शितार वादक थे ओप्शन नमर सी next question देखिए शिन्दू घाटी सबिता की सबसे پरमुख बंदरगा कों था तो čार option दिएगे दोस्तों इसका सही answer है option number D शिन्दू घाटी सबिता का सबसे परमुख बंदरगा लोथल था next question दिए शिव कुमार शर्मा का सम्बंद किस वादि अन्तरशे है तो इसका सही अंसर हो गया दोस्तों अप्शन नमर एक संतूर वादक है नेक्स्ट कोश्चन दखिए सिधार्थ किस माउन व्यक्ति के बच्पन का नाम है यह आप लोग से भी विदित होगा इसका सही अंसर ओप्शन नमर सी गौतम बुद्ध का नाम सिधार्थ था नेक्स्ट कोश्चन दखिए संथाल विद्रों के प्रमुखनेता कौन थे चार ओप्शन दिये गए दोस्तों इसका सही अंसर है अप्शन नमर एक संथाल विद्रों के प्रमुक निता सिंदू और कौनू दो व्यक्ति भाई थे नेक्स्ट कोश्चन हरी पंडित हरी प्रसाथ चोड़सिया का संबंद किस वादी अंतर से हैं नेक्स्ट कोश्चन कोश्चन है सेरबजार का नियंतरन किसके द्वारा क्या आ जाता है चार अप्शन दिएगे दोस्तो इसका सई अंसर है काली बगन आप्शन वादी ये दखे नेक्स्ट कोश्टन अप लोगों समय आगिया कोश्टन है बीमव छेत्र का वी नियमान कौन करता है तो इसका चार अपिशन दिया गया दोस्तों इसका सहिए अशर है बीमव छेत्र का नियमान I, R, D, E करता है इसको इर्डा भी कह में बस्तों नेक्स्ट कुश्चन है दोस्तों ये देखे कुश्चन है पंचायत और नगर पालिका का चुनाव कौन करवाता है चार ओप्सन दिये दोस्तों इसका सही अंसर है ओप्सन नमर डी पंचायत और नगर पालिका का चुनाव राज चुनाव आयोग करवाता है नेक्स्ट कुस्चन देखते हैं कुस्चन है भारत सरकार का पर्थम विदी अधिकारी कौन होता है तो इसका सही एंसर हो गया दोस्तो भारत सरकार का पर्थम विदी अधिकारी महोन यायवादी होता है अप्शन नमर बी नेक्स्ट कुस्चन देखिए एक तरस इंपोर्टेंट कुस्चन है God is greatest किस देश का राष्टी गउन है तो इसका सही एंसर है दोस्तों अप्चन नमर एक या अफगोनिस्ताउन देश का राष्टी गउन है नेक्स्ट कुस्चन देखे है आगया कि एड्स का नामकरण कब हुआ था एड्स का नामकरण कब हुआ था तो इसका सही एंसर है दोस्तों अप्चन नमर सी एड्स का पहलिवार नामकरण 1982 में हुआ था नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं दोस्तों कोस्चन है डेंगुजवर किसके कारण से होता है चार अप्षन देगे हैं इसका सही अंसर अप्षन नमर भी वाइरस के कारण डेंगुजवर होता है नेक्स्ट कोश्चन देखें दोस्तों कोश्चन है आहार नाल में अश्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद है तेतिस नमर कोश्चन है आहार नाल में अश्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद है तो इसका सही एंसर है दोस्तों आप्शन नमर डी राष्टपती को, नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं दोस्तों, ये रापलोक समने नेक्स्ट कुश्चन, कोश्चन है कि निम लिखित में कौन एक सरोध वाधक है, तो इसका सही एंसर है अम्जद अलिक्षण एक परसिद कारी नौक्रियों में आरक्षन किस अनुच्छेद के आधार पर प्रदावन किया जाएगा या जाता है तो इसका सही अंसर है दोस्तों अप्शन नमर्डी अनुच्छे सुल्ले के चार नेक्स्ट कोस्चन देए भारत के राष्टपती का अधिकार किसके समतुल्ली है तो इसका सही अंसर है दोस्तों अप्शन नमर्डी अनुच्छे समतुल्ली है भारत के राष्टपती का कालिकार नेक्स्ट कुश्चन देखए कुलेन अवस्दीक अफ्ड्वीन के लिए किया जाता है तो इसका सही अंसर है दोस्तों, option नमर 1, या कुलेन अवस्दीश सिंकोनों विर्थ से प्राप्ट होता है नेक्स्ट अंतिम कुश्चन है कि चाय पेर के किस भाग से प्राफ्ट क्या जाता है तो इसका सही अंसर है दोस्तों अपसर नमर डी पत्ती से चाय पेर के पत्ती से प्राफ्ट क्या जाता है